तो दोस्तों, आपने बहुत सारे वीडियोस में देखा होगा कि आप किसी भी पुराने mobile का camera निकालकर उससे एक spy camera बना सकते हैं और ऐसे वीडियोस पूरे इंटरनेट पर भरे हुए हैं। पर क्या सच में ऐसा हो सकता है? क्या सच में आप एक mobile का camera निकालकर उससे एक spy camera बना सकते हैं? तो ये सारे सवालों को जानने के लिए आइए देखते हैं इस वीडियो में और इस चीज़ को अच्छे से समझते हैं, क्या किसी mobile से एक camera निकालकर spy camera बनाया जा सकता है या नहीं। और इसके साथ ही आपको इसी वीडियो में एक धमाकेदार camera दिखाएंगे जो कि होने वाला है दुनिया का सबसे छोटा spy camera, जिसका camera गेहूं के दाने से भी छोटा है। और इससे अगले वीडियो में आपको camera को चलाकर भी दिखाएंगे और यह भी दिखाएंगे कि वह काम कैसे करता है। तो आपसे गुजारिश करूंगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को जरूर दबाइएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों, जैसे कि आपने वीडियोस में देखा होगा कि किसी भी mobile का camera निकाल लीजिए और उसमें चार तारें इधर उधर जोड़िए और आपका camera चालू हो जाएगा। पर क्या सच में ऐसा हो सकता है या नहीं, इसको समझने के लिए ये समझना बहुत ज़रूरी है कि camera काम कैसे करता है। तो दोस्तों, आपको बड़ा ही सिंपल सा उदाहरण देता हूँ कि जैसे हमारी आंख की पुतली जब तक हमारे शरीर से जुड़ी हुई है, नसों से जुड़ी हुई है, तो वह कुछ भी देखती है, वह सारे सिग्नल हमारे दिमाग को भेज देती है और दिमाग हमें बताता है कि हमने क्या देखा है। तो camera भी बिल्कुल उसी तरह से ही काम करता है। camera का मॉड्यूल क्या देखता है वह उसी इंफॉर्मेशन को डाटा के रूप में आईसी को भेजता है, आईसी आगे उसी इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले तक फॉरवर्ड करता है। तो इस तरह से हमें वह सब नजर आता है जो camera ने देखा। आप समझ गए होंगे। इसी तरह से जब तक camera का मॉड्यूल अपने दिमाग यानी कि अपने सर्किट के साथ नहीं जुड़ा हुआ है तब तक वह कुछ भी देखे या ना देखे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और इसका जो सर्किट रहता है यानी इसका जो दिमाग रहता है वो mobile के मदरबोर्ड में ही रहता है, जिसे कि अलग से निकाला नहीं जा सकता। तो ये camera मॉड्यूल सिर्फ एक आंख की पुतली है, जब तक इसका दिमाग इसके साथ में नहीं होगा तब तक यह काम नहीं करेगा। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में कहा था कि मैं आपको दिखाऊंगा आज दुनिया का सबसे छोटा spy camera, तो आप देख सकते हैं ये मेरे हाथ में है। ये देखिए, ये camera का साइज तो देखिए कितना छोटा camera है ये। और इसका जो अपर पार्ट है, जो लेंस वाला पार्ट है, वो फ्लेक्सिबल है, आप किसी भी तरफ को मूव कर सकते हैं इसको। और ये camera इतना छोटा है कि किसी की नज़र में नहीं आएगा। और अगर बात करें इसके सर्किट यानी इसके दिमाग की, तो वो इसके साथ में ही है। आप देख सकते हैं उसका साइज भी अंगूठे के नाखून के बराबर ही है। इस camera को आप कहीं भी इंस्टॉल कर सकते हैं। ये इतना छोटा है कि किसी की नज़र में नहीं आएगा। आप इसे अपने शर्ट में लगा सकते हैं, कैप में लगा सकते हैं, या फिर आप किसी भी बटन में छेद करके उसमें फिट कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपने बटन camera देखे हैं तो उनके बटन इतने ज्यादा बड़े होते हैं कि देखने वाले को तुरंत पता लग जाएगा कि इस बटन में कुछ गड़बड़ है। अभी ये श्रिंक स्लीव से ढका हुआ है, तो आपको ऐसे नहीं दिखेगा, लेकिन आप फिर भी उभार से देख सकते हैं कि इसके नीचे कुछ आईसीज वगैरह लगे हुए हैं। तो इसका ये सर्किट बिल्कुल कंप्लीट है, इसमें किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं, बस इसमें आगे एक यूएसबी प्लग लगाना है और उसे ओटीजी के साथ, mobile के साथ कनेक्ट करते ही एप्लीकेशन खुद से पॉपअप होगा। अगर खुद से नहीं होगा तो इसका मतलब ये है कि ये काम नहीं कर रहा है। अगर खुद से एप्लीकेशन खुलेगा तो मतलब कि camera काम कर रहा है। तो दोस्तों, अगला वीडियो मैं इसी camera का बनाने वाला हूँ और उसमें मैं आपको प्रॉपरली दिखाऊंगा कि ये camera काम कैसे करता है और इसका वीडियो क्वालिटी क्या है और इसके लिए आपको कौन सी एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी है। तो अगला वीडियो देखने के लिए आपसे गुजारिश करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन जरूर दबा लीजिएगा ताकि आपको वीडियो आते ही उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।